Welcome back everyone, welcome to civil services study. देखिए करंट अफेयर्स 2019 का इंपॉर्टेंट सेशन लगाते हैं। इंपॉर्टेंट है यूपीएससी के लिए, UPPSC 2019 और बीपीएससी प्रीलिम्स 2019 के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तीन प्रश्न हैं यहाँ पर, कमेंट बॉक्स में एक एक करके कर दीजिए इनका आंसर। सारे के सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो बेल आइकन को प्रेस करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। तो क्वेश्चन नंबर वन है, विश्व में मलेरिया का पहला टीका है। विश्व में मलेरिया का पहला टीका है कौन सा? टास्क्यूरिक्स, मॉस्क्यूरिक्स या नॉस्क्यूरिक्स, या फिर इनमें से कोई नहीं। देखिए विश्व में मलेरिया का जो पहला टीका है वो है मॉस्क्यूरिक्स। कौन सा है? Mosquirix. R T S S, R T S S Mosquirix. और किसने बनाया ये? European medicine agency. और इसका जो सबसे पहला प्रयोग हुआ है वो अफ्रीका के मलावी में हुआ है 2019 में। क्वेश्चन नंबर टू है, निपाह वायरस के प्राकृतिक वाहक होते हैं। बताइए, निपाह वायरस के प्राकृतिक वाहक होते हैं। देखिए चमगादड़ होते हैं। कौन से चमगादड़? फल खाने वाले चमगादड़। कौन से चमगादड़? फल खाने वाले चमगादड़। क्वेश्चन नंबर थ्री है, भारत का वह स्थान जहां जून 2019 के प्रथम सप्ताह में निपाह वायरस के रोग के एक मामले की पुष्टि की गई थी, उसका नाम बताइए कहाँ पर है? केरल, उत्तराखंड, तमिलनाडु या राजस्थान? देखिए सबसे पहले मतलब जून 2019 में एर्नाकुलम, केरल के एर्नाकुलम में इसके वायरस से संबंधित मामले की पहली पुष्टि की गई थी, Nipah virus. Question number four है, भारत में खसरा उन्मूलन का लक्ष्य भारत सरकार ने निर्धारित किया है क्या? बीस, इक्कीस, बाईस, पच्चीस। तो देखिए 2020 तक, मतलब अगले वर्ष तक भारत में खसरा का उन्मूलन करना है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, भारत में सर्वप्रथम वर्ष 2001 में निपाह वायरस के मामले प्रकाश में आए थे। देखिए हाल ही में तो जून, हाल ही में 2019 में कहाँ पर? केरल के एर्नाकुलम में। लेकिन 2019 में, हाँ, 2001 में सर्वप्रथम भारत में जो निपाह वायरस के मामले प्रकाश में आए थे वो कहाँ आए थे? पश्चिम बंगाल में, सिलीगुड़ी पश्चिम बंगाल में इसके मामले सामने आए थे। और इसका जो वाहक है वो फल खाने वाली चमगादड़। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, पंद्रहवीं भारत वन स्थिति रिपोर्ट के अनुसार क्षेत्रफल की दृष्टि से सर्वाधिक वनावरण वाला राज्य कौन सा है? इंपॉर्टेंट है ये यूपी PCS के लिए। यह है मध्य प्रदेश। कौन सा है? मध्य प्रदेश, एमपी।
क्वेश्चन नंबर सेवन है, निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक वनावरण वाला जिला है? देखिए ये है सोनभद्र। सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट जो है यूपी का, उसमें सबसे ज़्यादा वनावरण है पंद्रहवीं वन रिपोर्ट के अनुसार। क्वेश्चन नंबर एट है, भारत में कुल वनावरण एवं वृक्षारोपण देश के भौगोलिक क्षेत्र का कितने प्रतिशत है? कितने प्रतिशत है? चौबीस दशमलव चालीस प्रतिशत, चौबीस दशमलव चार शून्य प्रतिशत है भारत का कुल वनावरण एवं वृक्षारोपण देश के भौगोलिक क्षेत्रफल का। क्वेश्चन नंबर नाइन है, पंद्रहवीं भारत वन स्थिति रिपोर्ट के अनुसार भारत में कुल वनावरण कितने मिलियन हेक्टेयर है? सत्तर दशमलव आठ तीन मिलियन हेक्टेयर। कितना? सत्तर दशमलव आठ तीन मिलियन हेक्टेयर है। ये पंद्रहवीं भारत वन स्थिति रिपोर्ट कहती है। क्वेश्चन नंबर दस है, कंचनजंगा बायोस्फीयर रिजर्व जिसे जुलाई 2018 में यूनेस्को के सांस्कृतिक एवं प्राकृतिक रिजर्व का दर्जा मिला है, किस राज्य में स्थित है? मतलब पहला है ये जो कल्चरल और नेचुरल दोनों में है यूनेस्को के, और जुलाई 2018 में इसको शामिल किया गया। इसका नाम है कंचनजंगा, यह है सिक्किम में। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, विश्व के पहले टेस्ट ट्यूब शावकों का नाम है। शावक क्या होता है? शेर का बच्चा। तो ये है देखिए, एक का है इजाबेल और दूसरे का है विक्टर। रोहिणी रेक्टर नहीं है, दिव्या देव नहीं है, रमणी टमटा नहीं है। तो एक का है इजाबेल, एक का है विक्टर, एक है इजाबेल, एक है विक्टर। ये पहले टेस्ट ट्यूब शावक हैं, ये पहले टेस्ट ट्यूब शावक हैं। किसने बनाए हैं? प्रिटोरिया यूनिवर्सिटी है कहाँ पर ये? साउथ अफ्रीका में। साउथ अफ्रीका की प्रिटोरिया यूनिवर्सिटी ने दो पहले टेस्ट ट्यूब शावक बनाए हैं वर्ल्ड के, जिनका नाम है इजाबेल, ये फीमेल है, और विक्टर जो है वो मेल है, मतलब एक मादा है और एक नर। क्वेश्चन नंबर बारह है, रामसर के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? देखिए, आर्द्र भूमियों पर अभिसमय को रामसर अभिसमय के नाम से जाना जाता है, ये तो करेक्ट है। सुंदरबन आर्द्र भूमि अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमियों की सूची में शामिल होने वाला भारत का सत्ताईसवां स्थल बन गया है, तो ये भी करेक्ट है। रामसर अभिसमय 1980 में प्रभावी हुआ था। देखिए गलत है ये, 1980 में नहीं, ये कब? 1975 में, 1975 में प्रभावी हुआ था, तो ये गलत हो जाएगा। और 30 जनवरी 2019 को भारत ने अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमियों के रूप में सुंदरबन आर्द्र भूमि को निर्देशित किया है। ये इंपॉर्टेंट है करंट अफेयर्स। तो यहाँ पर कौन सा सही नहीं है? सी सही नहीं है यहाँ पर, क्योंकि रामसर अभिसमय 1975 में प्रभावी हुआ, ना कि 1980 में। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, नाग मिसाइल की मारक क्षमता है। देखिए जो नाग मिसाइल है वो किसने बनाई है? वो डीआरडीओ ने बनाई है। है क्या ये? एक एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है, नाग मिसाइल। यह तीसरी पीढ़ी की टैंक रोधी मिसाइल है। टैंक रोधी मतलब एंटी टैंक गाइडेड। अब जब टैंक कहाँ चलता है? हवा में तो उड़ता नहीं है, ज़मीन पे ही चलता है। तो 500 मीटर से 20 किलोमीटर तक इसकी मारक क्षमता है। टैंक भेदी है, टैंक को भेद सकती है, उड़ा सकती है। डीआरडीओ ने इसको बनाया है नाग मिसाइल। गूगल कर लेना फोटो देखने के लिए। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, भारत की सबसे हल्की बुलेट प्रूफ जैकेट का नाम क्या है बताइए। लक्ष्मण कवच नहीं है, रावण कवच नहीं है, ढाल नहीं है, ये है भाभा कवच। भारत की सबसे हल्की जो बुलेट प्रूफ जैकेट है उसका नाम है भाभा कवच। कितने ग्राम की है? नौ दशमलव दो, नाइन पॉइंट टू ग्राम वजन है इसका, जिसका नाम है भाभा कवच। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, ठोस प्रणोदक संचालित प्रहार मिसाइल मार कर सकती है। देखिए जो प्रहार मिसाइल है वो सरफेस टू सरफेस, सतह से सतह में मार करने वाली मिसाइल है। और इसका जो पहला परीक्षण किया गया था सबसे पहले वो 2011 में किया गया था, याद रखना। और इसकी जो मारक क्षमता है वो कितनी है? डेढ़ सौ किलोमीटर। कितनी है मारक क्षमता? 150 किलोमीटर। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, चिकित्सा का नोबेल प्राइज़ 2019 मिला है। हर दिन प्रैक्टिस करवा रहा हूँ अधिक से अधिक सेट में। चिकित्सा का नोबल मतलब फिजियोलॉजी या फिर मेडिसिन का नोबल 2019 अभी हाल ही में मिला है। किसको मिला है? केलेन जूनियर, रेडक्लिफ, सेमजा, इन सभी को मिला है। इनका पूरा नाम है, कई बार बता चुका हूँ, विलियम जी केलेन जूनियर और सर पीटर जे रेडक्लिफ और ग्रेग एल सेमजा। इन तीनों के तीनों को शरीर क्रिया विज्ञान के लिए नोबेल प्राइज़ मिला है 2019 का। ये तीनों कहाँ जाएंगे? स्वीडन, स्टॉकहोम में। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, भौतिकी का नोबेल प्राइज़ 2019 मिला है। Michel Mayor, James Peebles, Didier Queloz, तो इन सभी को मिला है फिजिक्स या भौतिकी का नोबेल प्राइज़, जिनमें से 50% श्रेय अकेला जाता है जेम्स पीबल्स का और 25% है मिचेल मेयर का और बाकी 25% दीदियर क्यूलोज का। दीदियर क्यूलोज का 25, मिचेल मेयर का 25, मिलकर हो गया 50। और यहाँ पर जेम्स पीबल का अकेला ही 50%। क्या खोजा है इन्होंने? देखिए मिचेल मेयर और दीदियर क्यूलोज, मिचेल मेयर और दीदियर क्यूलो ने, क्यूलोज ने तो सबसे पहला जो एक्सोप्लैनेट है उसकी खोज की थी, जिसका नाम क्या है? कल ही बताया था। क्या है जिसका नाम? पेगासी बी। क्या है जिसका नाम? पेगासी बी। और जेम्स पीबल ने क्या खोजा है? जेम्स पीबल ने कहा है कि ये जो यूनिवर्स है वो पचानवे प्रतिशत डार्क एनर्जी और डार्क मैटर का बना है, जो कहीं ज़्यादा है जो वहाँ गैलेक्सी है या फिर दूसरे पिंड जो चक्कर लगाते हैं उन सभी से ज़्यादा है।
क्वेश्चन नंबर एटीन है, एक जनवरी 2019 को किसने अश्विनी लोहानी की जगह रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष का पदभार ग्रहण किया है? किसने किया है? बी के यादव ने। किसने किया है? बी के यादव ने किया है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, दो पुस्तक हैं, पुस्तक द रिपब्लिकन एथिक और लोकतंत्र के स्वर, द रिपब्लिकन एथिक और लोकतंत्र के स्वर किसके भाषणों का संग्रह है, जिसका विमोचन दिसंबर 2018 में उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने किया था नई दिल्ली में। तो देखिए ये राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के भाषणों का संग्रह है द रिपब्लिकन एथिक और लोकतंत्र के स्वर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, बाईस जनवरी 2019 को वाराणसी में, इंपॉर्टेंट है UPPCS के लिए प्रश्न, पंद्रहवें प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन के उद्घाटन सत्र को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस योजना की शुरुआत की? तो किस योजना की शुरुआत की है? प्रवासी तीर्थ दर्शन योजना। कौन सी योजना है? प्रवासी तीर्थ दर्शन योजना, ये नाम याद रखिएगा। 22 जनवरी 2019 को बनारस में, वाराणसी में पंद्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस था, जिसके उद्घाटन सत्र को संबोधित करते हुए नरेंद्र मोदी ने प्रवासी तीर्थ दर्शन योजना, प्रवासी तीर्थ दर्शन योजना की शुरुआत की। तो देखिए इम्पोर्टेंट थे ये 20 प्रश्न, 20 प्रश्न इम्पोर्टेंट थे। सब्सक्राइब करना, आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सही समय पर मिल सके उसके लिए घंटी जो है ना, घंटी बेल आइकन, उसको भी प्रेस कर लेना। टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन जरूर कर लेना। जितनी भी Test Series इस चैनल पर चल रही है सबका लिंक हर टेस्ट के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। Thanks for watching this video, thank you.